आज का हमारा टापिक है लेक्रोप्रेटिंग औफ सिल्वर आज हम देखेंगे कि सिल्वर की लेक्रोप्रेटिंग कैसे की जाती है इलेक्रोप्रेटिंग औफ सिल्वर की लेक्रोप्रेटिंग एक लेक्रोप्रेटिंग एक लेक्रोप्रेटिंग सिल्वर की लेक्रोप्रेटिंग एक लेक्रोप्रेटिंग एक लेक्रोप्रेटिंग बना कर की जाती है the cathode is the metallic object to be coated such a spoon cathode उस शेय का होगा जिस पर electroplating करना ही हो जैसे चमज जिस तरह यह diagram में देखें यह anode जो है anode उस शेय का बनाया जाता है electroplating में anode उस शेय का बनाया जाता है जिसकी तह आपने जमानी होती है तो इस process में silver की electroplating में हमने silver की तह जमानी है आपने किस के उपर चमज के उपर तो लहादा silver को आपने anode बना देना है और चमज जो है उसको आपने बना देना है cathode जिस पर आपने तह जमानी है जिस पर तह जमानी होती है उसको क्या बनाते है cathode और जिसकी तह जमानी होती है उसको क्या बनाते है उसको anode बनाते हैं तो लहाज़ा हमने यहां silver की तह जमानी है तो silver को हम क्या करेंगे यहां पे anode बनाएंगे और किस पर जमानी है? चमच पर तो लहाज़ा चमच को हम क्या करेंगे यहां पे उसको cathode बनाएंगे When the current is passing through the cell, the anode deserves to produce silver ions that migrate towards the cathode At cathode, they are discharged and deposited on the object जब cell में से current बुजारा जाता है तो anode से silver ions बनकर क्या हो जाते हैं? अलग हो जाते हैं और यह cathode की तरफ जाना शुरू कर देते हैं और discharge होने के बाद उस चैयर जैसे यहां पे कौन सा था? चमच चमच के उपर यह चम जाते हैं एनोड पे कौन सा अमल होता है? एनोड पे oxidation का अमल होता है वहाँ पे यह silver जो है, यह electron खारच करके silver ions में यह convert हो जाएंगे और यह silver ions जो है, यह move कर जाएंगे किस की तरफ यह cathode की तरफ और वहाँ cathode कौन सा था? यहाँ पे चमच चमच के उपर जाकर यह discharge हो जाएंगे वहाँ से electron लेकर यह silver में convert होगे चमच के उपर जो है, यह जमा होना शुरू हो जाएंगे इस तरह silver की electroplating में आप silver को anode बना देते हैं और जिस पर आपने silver की तह चड़हानी होती है, जमानी होती है उसको आप क्या कर देते हैं, कैथोड बना देते हैं silver क्या करता है, silver का anode यह लेक्रोंस खारज जब करता है तो यह silver ions में convert हो जाता है, यह silver ions कैथोड के तरफ migrate करते हैं वहाँ पे जाकर यह discharge हो जाएंगे जाएंगे